कटिंग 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 शेयर करेंगा तोने स्वांदी सब गया कटिंग कटिंग जमीन जाएदाद गई तर पैजला मैंने अफ़ोश नहीं वाचा यह दार उने मुझे नंगा खर दिया बाई इस जत उतर गई ए तेरी समाल तेरे कहने से कुछ नहीं होने वाला है इधर से कटिंग मुझे भी कटिंग में पीनी है अच्छा दस रुपे काम है आजा आजा कोई बात में थांक्यू भाई चखने पर भी जीएस टी चोड़ना बाता है अपिबता दो ना शामान एवं सेवाओं का कर मतलब उसने हमको सामान दिया और इस सिवा के लिए हमोसे टिब देते समझा यह है सामान एवं सेवाओं का व्या बटा यह बताया भाई पब्लिक को ऐसे ही समझ में आता है उनीकी ल कौन हो भाई, अभी आगे सर समझाएंगे, मैं कौन हुई जाने दो, तुम तो खुद को भी नहीं पहचानते, माइक्रो बायोलिजी स्टूडेंट हो न, वो भी गोल्ड मेडलिस्ट, एक शांदार फूड कंपनी में 75,000 मंतली सेलरी, चाहते दो किसी अच्छे से होटल में ब शर्म तो हाती है सर, ऐसी घटिया कंपनी में काम करके शर्म तो आएगी न, महनत और इमानदारी की कोई वैल्यू नहीं है सर, सब किताबी बाते हैं, उस फैक्टरी में काम करने से अच्छा है, मैं याँ दारू पीकर अपनी जान गवादू, तुम जिस फूड प्रोड़क कंपनी में काम करते थे, वहाँ फॉर्मल इन यूज होता था, फॉर्मल इन ही नहीं सर, क्या करें सर, इस बार का बिल भर दूँ क्या मैं, जो भी बिल है उसे भर दो, और इस अड्डे को सील कर दो, इधर भी रेड हो गई, पता ही नहीं चलाएं। बाप रे बाप इस्क्यूज मी, रुख जाईए, आप लोग कौन है और यहाँ पर कैसे आए? वो तलाब से राइट लेके, गोल चकर से लेफ्ट लेके यहाँ पहुँच गये, और बोलूँ, फूट सेफटी ओफिसर्स अरे, तुझे तो निकाल दिया था ना, तू लेके आए इनको, हम इसे लाए है, चलाट सुनिये तो सर, सर मुझे अपने बहुत से बात करनी पड़ेगे, अरे ओ जीनियस, इधर जैमर लगे है, कॉल वाल जाएगा नहीं, हलो सर, हेलो बोलने से फोन नहीं लगे है, प्रभाकर, सर, सर, बिना बहुत के परमिशिन के आप चेक नहीं कर सकते, सक्से न, है, जब तक दूद में मिलावट की जाज पूरी नहीं हो जाती, ना कोई अंदर आएगा, ना कोई बाहर जाएगा, दाट्स माइओ, रभाकर, वेड़ी हो ना, रेड़ी सर, बताओ, इस दूद में क्या-क्या मिला है, सर, प्रोटीन की मात्रा बढ़ाने के लिए दूद में मेलमाइन मिलाया गया है, मेलमाइन क्या है, मेलमाइन एक केमिकल है, जब एग लिटर दूद में पानी मिलाकर उसे चार लिटर बनाते हैं, तो दूद के अंदर का प्रोटीन लेवल भी घट जाता है, इसी प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए ये दूद में मेले माइन मिलाते हैं नेक्स्ट दूद को गाड़ा बनाने के लिए इसमें यूरिया भी मिलाया गया है वो भी मैक्सिमम लिमिट से डबल मात्रा में है सर नॉर्मली सौ मिली लीटर में सतर मिली किराम ही अलाउड है पर इसमें तो दो सो एमजी है सर यूरिया यूरिया तो खेतों में भी नहीं डालना चाहिए और तुम दूद में मिला के और क्या के मिलाया सर दूद को चिकना बनाने के लिए कॉस्टिक सोडा भी यूज किया है ये क्या दूद में सोडा डाला हुए बेवडे लोग दूद में दारू पियेंगे कॉस्टिक सोडा क्या होता है जबाब दो मुझे डिटरजिंट टॉइलेट और कपड़े दोने में काम आता है वो और तुम जाग बढ़ाने के लिए उसे दूद में डालते हो है ना सर दूद को नंबे समय तक प्रिसर्व करने के लिए लाश को सड़ने से बचाने के लिए इस केमिकल को तो सूबणा भी खतरनाक होता है और तुम इसे दूद में मिला रहे हो जिसे मासुम बच्च पीसे हैं सर सही माइनों में ये दूद नहीं स्लोप पॉईजन है मरने के बाद भी दूद का इस्तमाल होता है पर तुम लग दूद पिला कर जीते जी लोगों को मार रहे हो पर इंदो मोल को हुई मैंक रही अप्ट ऄğर मुदां हर फिर रहीं नहाँ हरा दRE शहँए अपरो जिसे आत talked ऴोजगी पड़ आया जो बादे खेस राध अपरो खूपच बादक को तुम इसा चाह कब से कम अब तो समझ आउज होती है मैं चाहता हूं तुम खुद अपनी हिफाज़त कर पाओ हाँ से सारे से बुद्सवाई सलामत है से ठीके दस मिनिट में वाचता हूं सर गुड बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तुमने साबित कर दिया कि तुम कितने काबिल हो जनता तो बस पुलिस लॉइंफोर्समेंट और इंजिनिरिंग डिपार्टमेंट्स के बारे में ही जानती है पर आज तुम्हारी वज़े से लोग फूर्ट सेफ्टी इसका नाम सूरच चडड़ा है ट्रेडर्स यूनियन का लीडर और टी शॉप ओनर्स एस्सियेशन का प्रेजिडेंट्स जब हमने इसकी दुकान के टी सैंपल उठा कर चेक किये तो इसकी चाय पती में अफीम मिलाया हुआ पाया गया पर चाय में मिलाने के लिए ओपियम दिनेश वर्मा के सबसे बड़े चाय बागानों का मालिक आम तोर पर टी प्लैंड के दस बारा साल का होने के बाद ही पत्तों में सही ताकत फ्लेवर और टेस्ट आता है मगर इन टी ब्लैंड्स को दो से तीन सालों में तैयार समझ लिया जाए और पत्तियों को जितना हो सक के जल से जल तोर लिया जाए तो ताकत फ्लेवर और टेस्ट इन में से कुछ भी नहीं मिलता लोगों को इस बिना स्वाद वाली चाय का आदी बनाने के लिए चाय पत्ती में अफीम मिलाये जाता है सर जिससे पीने से कई तरह की बिमारिया हो सकती है सबसे बड़ा खत्रा अतरीका कैंसर इसका नाम है डैनियल क्लीन वाटर कमपनी का मालिक सब जानते हैं रोज 6 लीटर पानी पीने से शरीर की 40,000 बिमारिया ठीक हो सकती है पर जो इंसान इसकी कमपनी का बना क्लीन वाटर पानी पीता है उसे 40,000,000 बिमारिया हो सकती है हर इलाके में ऐसे डारेक्ट नल से भरी पानी की बोतलें बेची नहीं जाती हैं वहीं बिखती हैं जहां लोगों का आना जाना ज्यादा होता है इन बॉटल्स पर लिखा अड्रेस और दूसरी जानकारिया सब जोटी होती है ये है विकी मलहोतरा प्राइबिट और पब्लिक सेक्टर में जबरदस्त पहुँच रखने वाला बिजनिसमैन हेल्थ मिनिस्टर का एकलोता और लाडला भाई मिनिस्टर के रुसूक का फायदा उठाने का मौका कभी नहीं चूकता और इसका फेवरेट बिजनिस है कुकिंग ओयल सब जानते हैं ज्यादा ओयल हमारी सेहत को नुकसान पहुचाता है पर अगर कोई इसका बनाया तेल इस्तमाल करता है तो उसकी जिंदगी और छोटी हो जाती है क्योंकि इसका जो तेल है वो रिफाइंड ओयल बिलकुल नहीं है रिससाइकल ओयल है अगर इस घटिया तेल को कोई 50 बार भी यूज़ करें तो भी इसका रंग नहीं बदलता हमेशा एकदम ब्रैंड न्यू लगता है और इसकी विज़ा ये है कि इसमें टार मिलाय जाता है इस तेल को एक बार इस्तमाल करने में कोई बुराई नहीं है पर पहली बार सिर्फ फाइस्टार होटल में होता है और उसके बाद उसका क्या होता ही हमने पता करवाया है और बहाँ से सीधा भजिय बनाने वाले और चाय बनाने वालों की टप्री पे जाता है सिर्फ कोकिंग ओईल ये नहीं इसके और भी बड़े-बड़े बिजनस है जैसे पोल्ट रिफाम जो करीब बचाज एकर जमीन पर फैला है किसी चूज़े को बड़ा होने में करीब 3-4 महीने का टाइम लगता है तब ही ये सेहत बंद रह पाते है और इसकी पोल्ट रिफाम में पढने वाली मूर्गियों को कॉलिस्टिन नाम की एंटिबायोटिक का एंजेक्शन दिया जाता है जिससे सिर्फ 48 दिनों में ही इनका वजन बहुत बढ़ जाता है इस अबनॉमल ग्रोथ से इने खाने वाले कई बिमारियों के शिकार होते है खास कर अगर इने छोटी बच्चियां खा ले तो साथ से दस साल की उमर में ही उनका शरीर टाइम से पहले जवान हो जाता है उनके पीरियट की साइकल पर बहुत बुरा असर पड़ता है फिर धीरे धीरे बिमारी बढ़ती जाती है और यूट्रिस कैंसर हो जाता है अगला बिजनस वो चीज जो हर घर की जरूरत है दूद मेरे पास उनके खिलाफ दूद में मिलावट करने के सारे सबूत है और इसलिए मैंने कली उनके सबसे बड़े प्रोड़क्शन प्लांट को सील कर दिया था इतना नई हाइब्रिड केला जो कभी नहीं सरता सेफ पर वैक्स की पॉलिश करके उन्हें चमकाया जाता है स्टी मिडली को प्लास्टिक में पकाते है कुत्तो के मीट को मटन बोल कर बेचते हैं और ऐसी सेकड़ो चीज है आज के समाने में खाकर सेहत बनती नहीं है सर उल्टा खाकर वो खराब होती है इस जहरीले खाने को हम जितना ज्यादा खाएंगे उतनी ही तेजी से हॉस्पिडल्स जाएंगे अगर इस मिलावट को नहीं रोका तो कैंसर और ज्यादा बढ़ जाएगा और ये कैंसर कोई बिमारी नहीं है बलकि धन्दा है इसलिए मैंने उन जगाओं को सील कर दिया मैं अपने तजरुबे के आधार पर कह रहा हूं जगर मैंने तुम्हारे जैसा इमानदार आफिसर कभी नहीं देखा हम किसी एक को भी बचने नहीं देंगे अच्छा किया तुमने सील कर दिया मैं इन मुझरिमों को कट घरे में खड़ा करूँगा और इनके खिलाफ सक्त सक्त लीगल एक्शन लूँगा सारे के सारे सबूत मेरे हवाले कर दो क्यों सर ताकि सारे सबूत उन्हें लटा दे